सभी को नमस्कार, मैं Udai Singh Nehra एक बार फिर आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। एक और Important Numerical हम हल करेंगे जो RPSC School Lecturer-2015 में पूछा गया है। यदि एक तरंग का कोणीय वेग ओमेगा तथा संचरण नियतांक के omega square equal to C square K square plus omega zero square से संबंधित हैं, जहां सी तथा ओमेगा जीरो नियतांक हैं, तो समूह वेग तथा कला वेग का गुणनफल होगा। चार ऑप्शन दे रखे हैं, C square, C square by root two, C square by K square, C square by under root two K square. आइए देखते हैं सॉल्यूशन। सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए कि समूह वेग क्या होता है और कला वेग क्या होता है। और समूह वेग, समूह वेग जिसे ग्रुप वेलोसिटी हम कहते हैं, वी जी से लिखते हैं। वी जी का फॉर्मूला होता है d omega by D K. और कला वेग जिसे तरंग वेग भी हम कहते हैं और जिसको फेज वेलोसिटी वी पी या वेव वेलोसिटी भी कहते हैं, इसके बराबर होता है ओमेगा बाई के। तो हमें इन दोनों का गुणनफल ज्ञात करना है। तो हमें संबंध दे रखा है omega square equal to C square K square plus omega zero square. यदि हम इस संबंध को के के सापेक्ष डिफ्रेंशिएट कर दें, के के साथ के के सापेक्ष अवकलन करने पर, के के साथ अवकलन करेंगे तो यहाँ से two omega d omega by D K equal to C square तो कांस्टेंट है, के स्क्वायर का होगा टू सी स्क्वायर ऐसे का ऐसा है, के स्क्वायर का टू के, टू मैंने पहले लिख लिया, प्लस ये जीरो हो जाएगा, ओमेगा जीरो नियतांक है। सो यहाँ से हमें क्या मिलेगा, टू से टू कैंसिल हो गया। इस के को यदि इधर ले आए तो हम लिख सकते हैं omega by K d omega by D K equal to C square. इस के को मैं इधर ले आया, सो ओमेगा बाई के हो गया, d omega by D K है और इक्वल टू सी स्क्वायर। अब ये देखिए ओमेगा बाई के और d omega by D K, omega by K है हमारा वी पी और d omega by D K है हमारा वी जी, दोनों का गुणनफल हो गया सी स्क्वायर। ये हमारे पास संबंध आ गया। सो हमारा आंसर वन करेक्ट होगा, option one will be our correct answer. Thanks.